हालो फेंक्स वेलकम यू आल आज मैं आपके जो वीडियो दिखा रहा है बात करने वाले है एक हिडन स्टॉक की दिखें बहुत इंपोर्टेंट कॉंसप्ट आपको जो बताया जाता है यहां पे लाइम लाइट में आने से पहले स्टॉक को कैसे देखना और कैसे समझना है य अब बड़ा प्लेयर अगर किसी स्टॉक में कुछ बाइंग कर रहा है अकुमूलेशन कर रहा है तो अपने निशान जरूर छोड़ेगा तो उसी को ही आइडेंटिफाई करके आगे हम देखते हैं जिस तरीके से आपने देखा होगा पिछले कुछ टाइम में पीसी स्टॉ से और आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दूगर आपने तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले बैल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप जोइन कर सकते हो मेंबर से जोइन बटन पर क्लिक करके और वी एनल के स्टॉक को आप अल्रडी देखी चुके होंगे कैसे 33 के लेवल से आज 73 के लेवल पे है ज्यादा टाइम नहीं है इसको और मैं कहूंग अगर आप देखो के टाइम के साब से तो दो महीने दो महीने में आपके पैसे को डवल से भी उपर का रिटन देना और बी एनल से देखो और यह स्टॉक रडार में कैसे है मात्र 33 के लेवल से क्यों क्योंकि पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला था और इसी कारणवास यह स्टॉक रडार में आ गया था यह लवल था देखिए तो चले डिटेल में समस से रिलेटेड है आज से नहीं टाटा की यह कंपनी है ज्यांद है टाटा ग्रूप की यह कंपनी है बहुत पुराना इतिहास है तो समझेंगे क्यों यह रडार में आया यह इसका वीकली चार्ट है अगर आप वीकली चार्ट को देखो रैली इंडिया का जो पिछला लो इस पर लेकिन उसके बाद अभी अगर आप देखो कि प्राइस फॉल होता होता इन्हीं बॉटम के उपर चला गया ले कि इस रेंज में एक सो नब्य के लवल पर तो बहुत इंपोर्टेंट जोन अब जहान से देखने की समझने की कोशिश करना जो आपको दिखाया यहां पर देखने को मिला था आपको यह देखिए अलग-अलग लेवल पर प्राइस ने अकुमिलेशन किया था और फिर से जब उन जोन में आ गया तो प्राइस फिर से देखिये तगड़ी तरीके से बाइंग के टावर्स आपको देखने को मिल रहे हैं तो यही कारण है कि यह स्टॉक बेलकुल रडार में अब देखिए इसको समझने की कोशिश करेंगे थोड़ा रेलेट करने की कोशिश करना पीक बना और एक लोवर हाई लोवर लोग की सीरीज बनी अगर आप देखोगे एक्जिस्टिंग लेवल यहां पर ब्रेक हो चुका है फिर क्या बना से क्याकि अपने डिमांड जोन की तरफ यह गया तो यहां से देखिए यह बाइंग यह बाइंग देख रहे हो यह बड़े बड़े टावर्स यह क्या दरसार है एक स्मार्ट मनी का जो है एक्टिव होना इस एरिया में यह दिखा रहे है लेकिन ज़रा और समझने की यह देखिए अब धीरे धीरे प्राइस इस चैनल से बाहर निकलने की कोशिश यहां पर कर रहा है देखिए इस पार्ट को प्राइस इस चैनल से बाहर निकलने की कोशिश यहां पर कर रहा और बड़े वाल्यूम के टावर्स के साथ बड़े वाल्यूम के टावर्स जब भी बने हैं प्राइस में एक बड़ा राइज आया है देखिए यह एक सिग्निफिकेंट अंडरस्टेंडिंग मैं कहूंगा आप देख सकते हो बड़ा प्राइस का मुवमेंट आप देखिए देख रहे हो और कही वारत आप देखिए कैंडल बिल्कुल बॉटम से स्टार्ट वी यह देखिए लास्ट वीक का तो यह सिग्निफिकेंट बूव इससे पहले जब आप देखोगे यह मूव आपने देखा यह वाला बड़ा फॉल के साथ भी बड़ा वॉल्यूम यहां पे था फिर फॉल उसके बाद जो है वह निगेट होता गया वॉल्यूम कम होता गया दे वापसी में इन सेग्मेट में आपको बड़ा वॉल्यूम देखने को मिलेगा जब भी प्राइस राइज होगा तो यह सिचुवेशन अब आने वाले टाइम पर यह स्टॉक रडार में रहने वाला है क्योंकि अब एग्जिस्टिंग सिचुवेशन को अगर आप देखोगे तो आप यहां पर मैं कहूंगा रिलेट कीजिए अब तक तो लोवर लो लोवर है की सिरीज चली रही थी अब जो है वापसी आपको देखने को मिले एक हायर हायर लो की सिरीज आरसाइप भी बनते वे लेकर इंपोर्टन है यह अगर रेंज सिफ्ट कर ले यहां से तो और भी अच्छी सिचुवेशन आ जाएगी क्यों क्योंकि हम यहां पे अभी बियरिस जोन में है तो एक बुलिश टेरिटरी में प्रवेश कर जाएंगे और में से उपर आ जाएगा तो वीकली के टाइम फ्रेम पे एक पॉजिटिविटी रेलीज इंडिया में देखने को मिल स था जब भी स्टॉख अगर हम बड़े टैम फ्रेम के साब से हैनी कि मंतली वीकली डिली टैमसरे मिलते हैं तो अगर जो रहा यह प्राइज के बात करते हैं एक बार ये price के साथ EMA 20, 50 EMA भी अगर नीचे चले जाते है 200 SMA की तो फिरी कमजोरी आ चुकी है अब तभी इसमें bullish force active जो है वो आपको देखने को मिलेगा जब ये situation जो यहाँ पर बनी है वो reverse होती भी दिखे ये देखे अब ये situation reverse होती भी दिखी है जो 200 SMA वो strong resistance का काम कर रहा था अब देखे अब ये image भी वापस आच चुक है तो यानि कि positivity और देखे जब भी positivity आपको देखने को मिलेगी तो smart money का activity जो भी होता है वो आपको volume के साथ देखता है तो इसलिए ये stock radar में आया है क्योंकि हमारे monthly weekly daily time frame में जब ये stock correction हुआ इसका almost 3700 के level के around से 180 के level रहा था 50% correction हुआ अब जाके आपको कुछ positivity देखने को मिल रहे है कुछ momentum देखने को मिल रहा है तो यही चीज है हमेशा जब भी आप time frames लेते हो तो यह ज्यान रखें कि जब आपका positivity जो लूज हुई है वह देखें लास्ट रेली देखिए यहां पर 2050 यह में भी 200 आपर चलेगे तो positivity यहां पर प्राइस गया खाली यह में नहीं गये तो फिर मोमेंटम बरकरार है प्राइस गया खाली यह में नहीं गया मुमेंटम बरकर आ रहे हैं थोड़ा सब मुमेंटम लूज किया वापसी हुई बढ़िया रही उसके बाद आप देखें क्या सिचुवेशन है तो आप यह रिलेट कर पा रहे होंगे उम्मीद करता हो और रिलेट के साथ से अगर आप देखोगी तो यहां पर हमारे पास मुमेंटम भी पॉजिटिव आ चुका है मेसीडी और आरसाइवी पॉजिटिविटी शोग कर रहा है तो डेली पर मुमेंटम स्टार्ट हो चुका है तो अब देखें इसकी अगर आप टार्गेट ले रहे हो बड़े टार्गेट के अग करके यह जोन्स देख रहे हैं इस पार्ट को यही हायर है हायर लोग की सीरी जो कि फ्रेक्टल नेच्चर मार्केट हमें और अपॉर्चर्टी देखा चोटे टाइम फ्रेंवाई वाइंडब करता है इस वीडियो को और उमीद करता हूँ आप समझ जरूर पा रहे होंगे र बार चुंद टो आप्र